हे गैस कैसे आप लोग मैं हूँ शुभावम और आप देख रहे हैं फैंटसी एक्सप्रेस का यूटूब चैनल इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया वर्सिस पाकिस्तान के बीच में होने वाले सबसे हाई रिटेड मुकाबले के बारे में जो की खेला जाएगा दोबा पाकिस्तान शीरंग का उसको ध्यान से देख लीजेगा आज क्योंकि इसी सेम वेन्यू पे आपको इंडिया पाकिस्तान के प्लियर्स खेलते हुए दिखने वाले इसके अलावा आपको बता दू फैन्टू प्ले आपके लिए लाया है इंडिया पाकिस्तान में 50,000 रुप अब का गैरेंटीट कॉंटस्ट भी है इसके साथ इसाथ अभी चल रहे है डिपॉजिटर गेववे जिसमें आपको डिपॉजिट करने पर प्राइजे मिलेंगे आपको 25 अगस्त से लेके 28 अगस्त के बीच में हैवी से हैवी डिपॉजिट करने है आप जो भी डिपॉजि है तो भी आपको काफी ज़दा प्राइज मिलेंगे तो 60 रेंग तक प्राइज है फस्ट रेंग से लेके 60 रेंग तक और आप अगर आप अच्छा डेपोजिट करेंगे तो रेंग वन भी लगा सकते हैं जिस पर आपको मिल रही है रोयल एंफिल्ड की हंटर भाई ठीक है तो लिंक वगेरा तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका देही दिया है यह वो फ्री एंट्री कॉंटेस्ट है 50,000 रुपीज का प्राइज पूल है और कुछ नहीं करना है जैसी आप साइन अप करेंगे बस रेफर को डेफेक्स लगा के साइन अप करिए आपको ये फ्री एंट इंडिया पाकिस्तान के स्टैट्स हम देख लेते हैं सबसे पहले तो वेन्यू की बात करते तो दोबाई इंटर्निश्टर के स्टेडियाम मैच होगा यहां पर और यह स्टेडियाम आइम तोर पर चेजिंग के लिए बहुत अच्छा माना जाता है जो भी टीम टॉस को वि करती है इंडिया पाकिस्तान का मैच बहुत इंपोर्टेंट है और इसकी फाइनल टीम में आपको बता दूं टेलिग्राम चैनल पर दूंगा तो जो लोग टेलिग्राम चैनल से हमसे नहीं जुड़े वहां पर आपको एशिया कपके सारे मैचिस की टीम वागेरा दी जाए क्लिक कर ये मेरे ए कमेंट पर वत आपको टेलिग्राम शेनल पर ले जाएगा या फिर दिस्क्रिप्शिन में जैसी आप इस वीडियो टाइंटल पर दो जीते हैं दो हारे हैं पाकिस्तान ने बहुत मैचेस खेले 28 मुकाबले अभी तक यह लोग खेल चुके हैं 16 जीते हैं 11 हारे हैं एक मैच नो रिजल्ट रहा है यानि पाकिस्तान के पास इस वैन्यू पर अच्छा एक्सपिरियंस है दोबाई स्टेडियम की अगर हम बात करें बना रखें तो इंडिया के पास भी एक्सपिरियंस है इस वैन्यू का थोड़ा सक कम है हाईस्ट स्कोर की अगर हम बात करें तो रोहिश चर्मा का 56 है मोस्ट विकेट की बात करें तो रविण जड़ेजा के छे विकेट यहां पर बेस्ट बॉलिंग फिकर्स इंडिया की त इंडिया और पाकिस्टान की कुछ टोटल की तो इंडिया का हाइस टोटल वन एट्पट वन है और यह सटल वंडेर तैन है पाकिस्तान की तरफसे रिजवान और बाबर की 152 runs की partnership है इसी venue पे और इंडिया की तरफ से केयल राहुल और रोहे शर्मा ने 86 runs की partnership हाइस्ट करिए इंडिया की तरफ से इस venue पे अगर हम बात करें कुछ news की तो आपको news बगएरा मिली कई होगी जैसे मौमध हसने इन्होंने replace कर दिया शाहिन अफरीदी को जो की इंजर्ड है अफरीदिस टाइम पे तो स्कॉर्ड में है असने अली भी देखिए मौमध वसीम जूनियर को replace कर चुके हैं असनली स्कॉर्ड में है कुल दीप सें ने इपक चयर को वह रिप्लेस किया है तो कुल दीप सें फेंट सु टिप की तो पिहले एक साल में प्लेयर्स ने कैसा खेला है T20 International में क्या fantasy point दिये वो देखते हैं रोई शर्मा 21 international मुकाबले पिछले एक साल में खेल चुके हैं और ये 49 fantasy point पर match आपको दे रहे हैं fantasy point क्या होते हैं बैटिंग के points हो गए फिल्डिंग के हो गए catches वगएरा जो हो जाते हैं विकिट्स वगएरा ली जाती हैं तो उस सब के total points जनरेट होते हैं fantasy point जनरेट होते हैं तो वो points पर match अगर हम निकालें तो रोई शर्मा के 49 के आज़ पास पर match निकलते हैं वहीं सुर्कुमार यादव के 19 मैच में 47 निकलते हैं बाबर अजम के 13 मैच में 54 fantasy point पर match निकलते हैं जो बहुत ज़्यादा है फकर्दमन के 33 हैं फकर्दमन का उत्तक्चा performance नहीं रहा जित्ता बाबर अजम कर रहा है और रोहित शर्मा कर रहा अपनी अपनी टीमों से हर्दिक पंड़ा की 46 fantasy point पर match है रविंदर जड़िजा की 55 है शादाप खान की 55 है अब देखिए रविंदर जड़िजा और शादाप खान भी important players रहेंगे आज देखना पड़ेगा कैसा क्या wicket मदद कर रहा है spinners को भी तो ये players batting balling दोनों कर सकते हैं तो ये भी आपके लिए important है फिर मोहमद नवाज है 47 fantasy point पर match के साथ फिर आते हैं चहल 41 fantasy point पर match भुबनेशर 41 रॉफ 41.2 और उसमान कादर ने दो ही मुकाबले खेले हैं इंटरनेशनल के 73 fantasy point पर match का performance दिया है विकिट कीपरिंग section में देख सकते हैं रिजवान के 72 fantasy point पर match है रिशब पन के 35 और दिनिश कार्थ तक के 25 है तो यहाँ से रिजवान जो है विकिट कीपरिंग में काफी उपर आ रहे हैं और काफी ज़दा fantasy point पर match दे रहे है इसके बाद हम बात करते हैं टोटल मैचेस की वेन्यू पर तो इंटरनेशनल लेवल पर 76 मैचेस में से 36 बैटिंग फर्स, 39 बैटिंग सेकंड ने जीते एवरेज फर्स बैट के score 143 होता है maximum time scoring यहाँ पर 150 के बिलो होती है और highest sunrise हैदराबाद का total दर्जे 219 का scoring pattern में देख सकते हैं यह कुछ scoring pattern है जो यहाँ पर आम तोर पर देखे जाते हैं जैसे 38 times 150 के बिलो स्कोर हुआ 34 times 150 से 169 स्कोर हुआ international matches जो आखरी हुए वो भी देख लीजे आखरी match तो New Zealand Australia का हुआ है अभी शिलंका अफगानिस्तान का भी चल रहा है तो उसको भी जैसी वह एंड हो जाएगा आप उसको भी देख लीजेगा कि उसमें क्या हुआ हुआ है इस्पिन पेस का क्या रेशो रहा बट 2021 में स्पिन पेस का रेशो एक बटा पांच था यानि कि एक विकेट स्पिन को मिला था इस match में और पांच विकेट पेस को मिले थे और रंस भी काफी अच्छे बने थे चेजिंग भी हो गई थी इसके पहले वाले match में भी देख सकते हैं स्पिन को पांच विकेट पेस को चार विक्टे हैं यहां भी chasing हुई है और यहां पर spinners ने अच्छा किया है तो कुछ-कुछ matches में spinners भी अच्छा कर रहे हैं देख सकते हैं spin का ratio pace पे भारी बढ़ रहा है तो थोड़ा सा देखना पड़ेगा venue कैसा है आज तो grass वगे रहा थी यानि कि Paces को मदद अब देखना पड़ेगा कल के match म सब्सक्राइब लेखा हुआ है domestic level पर भी कुछ matches हुए जैसे IPL के कुछ matches हुए थे उसमें high scoring matches जा रहे थे यह venue पर देख सकते हैं 170 190 क्रॉस हो रहे थे और spin pace का जो रेशो बन रहा था वो भी आपके सामने इस पेनस के मुकाबले IPL में Paces जादा अच्छा कर रहे थे यहाँ पर तो इस सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन डे एक बार ध्यान से बस देख लीजे स्कोर्स वगेरा को और spin pace के रेशो को यह चीज़ बहुत important रहने वाली है फिर अब हम बात कर लेते हैं नीचे ICC ranking की तो इंडिया number one है इस ranking में T20 international में और पाकिस्तान number third है तो दोनों टीम है टकर की हैं इंडिया थोड़ी ज्यादा मजबूत है बट last time पाकिस्तान भी जीती थी इसी same venue पर तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे head to head में हम आगे हैं इंडियन टीम देख सकते हैं 9 में से 7 मैचे जीती है पाकिस्तान दो जीती है बट last time पाकिस्तान बहुत अच्छा खेली थी इस चीज़ को भी नहीं बूलना चाहिए और 10 विकेट से इन उस मैच को जीता था इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखें यहाँ प कूरर्स में आप देख सकते हैं इंडिया की तरफ से विराट कोली ने 57 लगाया था इनके रिकॉर्ड वैसे भी पाकिस्तान के सामने काफी अच्छे हैं उस मैच में अकेले 57 लगा गये थे रिशाप पन ने 39 लगाया था मोहमद रिजवान ने 79 नोट आउट की पारी खेली बाबर अदम ने 68 नोट आउट की पारी खेली थी और हासन अली भी दो विकेट लेके गये थे शाहिन भी लेके गये थे बड़ शाहिन अब खेल नहीं रहे मैच रेट की बात करें 2016 वाले तो उसमें तो देखिए उसके पहले की सारे मैचेस हम नहीं जीते हैं मक्सिमम तो ल ज़ए जड़ेजा हो गए हर्दिक पंड़ यो लोग भी अच्छा करते हैं तो 2016-14 के जो मैचेस हैं उनके बारे में भी लिखा हुआ है अब रिसेंट फॉर्म की बात करें तो आख्री 5-20 मैचेस में इंडिया पांच जीत के आ रहा है पाकिस्तान भी आख्री 5-20 मैच मैच और West Indies वगेरा से भी जीते हुए हैं, सिर्फ एक मैच ये ऑस्टेलिया से पाकिस्तान हारी थी और हम एक West Indies से मैच हारे थे, इसके बाद प्लेयर बेटल की बात करें, तो जादा कुछ प्लेयर बेटल तो नहीं है, बट फिर भी देख लीजे, विराट कोली वर्सेस हसान अल और उनको एक भी विकेट नहीं दिया, यहां पर देख सकते हैं, रिशब पंथ और हर्दिक पंडा का, जैसे शादाप खान जो है, 12 बार बालों पे एक बार विकेट लिए रिशब पंथ की, वैसी हर्दिक पंडा के सामने हरीश रॉफ ने दो रन दिये, तीन बालों पे औ आप देख सकते हैं, दोनों प्लेश का क्या अवरेज है, रोई शर्मा 31 के अवरेज से कहलते हैं, केल राहूल 44 के अवरेज से कहलते हैं, रिसेंटल रोई शर्मा का फॉर्म बहुत अच्छा तो नहीं है, बट एज़ग बहुत सक्सेस्फुल रहते हैं, और आखरी पांच क पांच मैच इनोने ऐसा कैप्टन जीते हुए हैं, तो रोई शर्मा जब जब कैप्टन जी करते हैं, खुद भी अच्छा केलते हैं, की टीम भी पूरा अच्छा केलती है, वहीं केल राहूल के भी आखरी दो टीटी मैचेस बहुत अच्छे गए, 79-68 की स्कोरिंग हुई है हाला की head to head दोनों का उत्ता अच्छा नहीं है, बट इनसे expectation हाई होगी, विराट कोली, recent performance आपको पता है, खराब चल रही विराट कोली की पिछले 5 मैच में 73 रंस का नौक एट टीटीम है, हाला की opposition टीम पाकिस्तान के खिलाफ ये एक मात तरह से प्लेयर हैं, जो लगातार 40 50-50 प्लस स्कोर करते हैं, ये देखिए, लास्त तीन मुकावलों से लगातार स्कोरिंग कर रहे हैं, अकेले, सूरी कुमार एदफ, पिछले कोछ मैचेस देखें इनके, पिछले 5-6 मैचेस में इनका 1-76 का नौक है, एक 17 का नौक है, चार नंबर पे काफी एक मजबूत प्ल पोजिशन टीम ही खलाफ लास्त टाम इन्हों ने 11 स्कोर किया था, रिषभ पन्थ लास्ट पोजिशन चलाफ 35 स्कोर किया था, जब विरडद कुल ने 57 करा था, तो ये 2 प्लियर थे जिन्होंने लास्ट सीजन जो है, तो लास्ट ताम जब खेले ते पाकिस्तान को तब high score क किया था बाकि सारे प्लियर्स एकदम से आउट हो गए थे रिसेंटली फॉर्म तो देखिए रिशाप पंद का भी ठीक ठाक है इस फॉर्मेट में मुस्ट आप द मैच में अच्छा कर रहा है विगट कीपर बैटर भी है फिर आते हैं हार्दिक पंद्या मेरे साब से इस मैच का भी फॉर्म बहुत अच्छा अगर इन तक बैटिंग आ जाती है तो यह भी बहुत शांदार खेल सकते हैं अभी बीच में आई-पेल बगएरा में अपने देखी लिया था जब जब इनकी बैटिंग आती है इस स्कोरिंग करने के लिए फॉर्म में है इस टाइम पर इनक उल्डेस जमाया हुआ है टी-टुन-टी के ही मैचेज हैं इंटरनेशनल डॉमेस्टिक प्लस बहुनिश्वर कुमार राइटाम मीडियम शुरुवात में बॉलिंग करेंगे डेथोवर्स में बॉलिंग करेंगे रिसेंटली इनको स्विंग बागेरा भी काफी मिलने लगा और इनकी फॉर्म बहुत ज़्यादा सुधर गई है अब पूदिशन टीम के लाब बहुत अच्छे स्टैट नहीं है बट फॉर्म बहुत शांदार ध्यान रखिएगा आश्दीब का फॉर्म बहुत अच्छा है एक्सपेक्टेड है कि बॉनिश्वर की साथ जो है अगर टीम चाहे दिनिश्कार्थिक को ना खिलाना तो दीपा खुड़ा सकती है यह भी अच्छे फॉर्म में है प्लस बॉलिंग बैकप भी आपको देंगे कुछ ना कुछ ओवर्स कर सकते हैं अगर खेलेंगे तो रवी चंद्र अश्विन टीम के पास है रवी विश्वर फकर जमान ओपन करेंगे मुहमत रिज्वान की साथ यहां पर 27 बहुत अच्छा नहीं पिछले 5 मैचेज में टीटूंटीज में वहीं मुहमत लिज्वान का फॉर्म अच्छा है प्लस यह विक्ट कीपर भी है तो यह इंपोर्टन्ट है लास्ट टाइम भी इंडिया खिला अच्छा है और इंडिया के सामने रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है इसके बाद नंबर चार पर आपको खुश दिल चाहँ दिख सकते हैं और उसके बाद हैदर अली दिख सकते हैं इनके 28 और 25 के अवरेज़े रिसेंट परफॉर्मस दोनों प्रेयर्स की बहुत अच्छी न और बालिंग फॉर्म दोनों काफी ज़्यादा सुदर चुकी है टीम के वाइस कप्तान भी है और इस वेन्यू पर अच्छा कर सकते हैं खास करके बालिंग से और अगर बेटिंग आ गई तो फिर इनके लिए एक बोनस होगा तो ये भी इवन आपके लिए वाइस कप्तानी के डीसेंट पर खो सकते हैं इस वेन्यू पर बहुत अच्छे फॉर्म में फिर आते हैं हरी सुरॉफ अब क्योंकि शाहिन अफ्रीदी नहीं है तो में डैथ बॉलर इस टीम से हरी सुरॉफ रहेंगे यानि फर्स्ट बॉलिंग के केस में डैथ होवर्स में आपको हरी ने चार या पांच विकेट निकाले थे आसपास यह लेके गया था यानि हम में हराने के बाद पाकिस्तान जब नेक्स मैच निज रेंड से खेली थी तब हरी सुरॉफ का परफॉर्मस निकल के आया था उस मैच में तो यह प्लियर इंपॉर्टन रहेगा ध्यान रखिएग और रिसेंटली अच्छा गर रहे हैं अगर आप देखें आगरी पांच मचे स्टीटोंटी के उठाके तो हर एक में विकेट है इसके बाद इनके पास उसमान कादिर हैं लेफट आम लेगे स्पेन बोलर रिसेंटली फॉर्म आप इनकी देख सकते हैं इंडिया के सामने कभी नहीं खेले सेकंड बॉलिंग में थोड़े से इंपोर्टेंट हो जाएंगे हलाकि पाकिस्तान ज्यादा बोलर्स के सांथ खेल रहा है तो कुछ बोलर्स के ओवर्स भी कट सकते हैं इनके पास च्छे बोलर्स प्लस अगर आप खुछ दिल चाके भी कुछ बोल बोलिंग और ऑप्शन देखें तो साथ बोलिंग और निकल के आ जाते हैं अब हम बात कर लेते हैं टीम की क्या हमारे टीम बनेगी जिल लोगो स्टैट फिर से देखने है fantasyxpress.com पे जाके देख लीजेगा सो गई जे मेरी टीम रहने वाली है stat के basis पे देखें तो यही टीम जो थी मेरे साब से best हो रही थी और इसके अलावा भी कुछ options दूँगा आपको बाबर captaincy के इसलिए अच्छी option है हो इस venue पे बहुत matches खेले हैं बहुत अनूभा वे इनको इस venue का पाकिस्तान में जितने matches नहीं खेले हैं उससे ज़्याद तो दुबई में खेल गए तो बाबर के पास form भी है experience भी है इसलिए इनको captain करना ज़्यादा बेटर हो सकता है wise captaincy के options में मौंबद रिजवान है, रोई शर्मा है विराट कोली, हार्दिक पंड्या ये लगबख 4 option आपके पास बहुत अच्छे हैं जिनको आप as a wise captain try कर सकते हैं इवन लोकेश राहूल भी but options बहुत हो जाएंगी इसलिए मैं आपको कुछ चीज़े बता दी जिन प्रस का stat अच्छा है जैसे head to head में विराट dominant करते हैं head to head में रिजवान और बाबर के record अच्छे हैं हालकि एक-एक मैची खेली हुई है बट अच्छी है, रोई शर्मा के सामने left arm pace का वो option नहीं रहेगा शाहिन गाला, तो left arm pace से थोड़ी सी दिक्कत होती थी रोई शर्मा को बट शाहिन ये उनको परिशान कर सकते थे, अब वो नहीं है तो रोई शर्मा का performance अच्छा निकल के आ सकता है इवन all-downters की बात करें तो शादब खान जैसे all-downter आपके लिए वाइस कप्तानी के अच्छे option हो सकते है first balling इंडिया की हुई, तो देखिए bonus shot death overs में गिंदवाजी करेंगे अश्च दीब भी, इनको grand leagues में try कर सकते है और पाकिस्तान की first balling होती है तो grand leagues में हरी सुरॉफ भी आपके लिए अच्छे option होंगे, तो देख लिजेगा toss के साब से भी थोड़ा बहुत, और pitch के साब से भी कैसा क्या रहने वाला है, तो grand leagues में साब से combination strike कीजिएगा मेरे साब से best combination बन सकता था मैंने बना दिया captaincy, vice captaincy की बात रही तो हम वो toss time पे decide कर लेंगे telegram channel से आप जोड़े रहेगा, बस वहाँ पे आपको सारी updates वगेरा pitch case आप से दे दी जाएंगी, और जो best possible options होंगे वो आपको मैं बता दूँगा, वाइस कपताने के अभी hardik panda भी देखे, अच्छे option है, अगर fifth balling option रहे अगर sixth balling option रहे, तो hardik panda बहुत अच्छे option नहीं होंगे वाइस कपतानी के, तो playing 11 देखना बहुत जरूरी है, toss report, pitch report देखना बहुत जरूरी है telegram से जुड़ जाएगा, comment section में मैंने link को pin कर दिया है और हाँ जिन लोगों ने अभी तक fan to play download नहीं करा कर लीजे 50,000 का free entry contest है, 5,000,000 की grand league लगी हुई है और depositors giveaway भी चल रहा है, तो चल्दी से sign up करिए, refer code fx लगा के ताकि आपको bonus free entries, giveaways बगरा मिलते नहीं I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, like share, subscribe कर दीजेगा, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, bye bye